Central Vista project एक बार फिर से सुर्खियों में है। जैसा कि आप सबको पता ही होगा, अट्ठाईस मई को Central Vista Project यानी भारत का जो नया पार्लियामेंट है उसका इनॉग्रेशन होने जा रहा है और कम से कम भारत में बीस पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी हैं जो इसका बॉयकॉट करने जा रही है। अब आपको ये लग रहा होगा कि Central Vista Project का बॉयकॉट किस लिए? दरअसल पार्लियामेंट का बॉयकॉट नहीं, ये इनॉग्रेशन सेरेमनी का बॉयकॉट है। अट्ठाईस मई को जो इनॉग्रेशन सेरेमनी होने जा रही है वो inauguration prime minister Narendra Modi खुद करने जा रहे हैं और पॉलिटिकल पार्टीज का मानना ऐसा है कि ये अपने आप में राष्ट्रपति पद की गरिमा का एक इंसल्ट है। यानी जो इनॉग्रेशन प्रेसिडेंट मुर्मू को करना चाहिए वो डायरेक्टली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जा रहा है। तो इसीलिए कम से कम बीस पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी हैं जो ये कहती हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए था, ये प्रेसिडेंट मुर्मू द्वारा ही किया जाना चाहिए था। अपार्ट फ्रॉम that कुछ ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज भी है जैसे कि तृणमूल कांग्रेस हो गई, सी पी आई हो गई या आम आदमी पार्टी हो गई, जिन्होंने अपने आप को कंप्लीटली इससे अलग रखा है। तो ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि अट्ठाईस तारीख को होने वाले इनॉग्रेशन में आखिर कौन सा नया रंग आता है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपके हिसाब से ये इनॉग्रेशन सेरेमनी किसको करनी चाहिए थी और क्या जो inauguration ceremony prime minister Modi ji द्वारा की जा रही है वो सही है या फिर द्रौपदी मुर्मू को ये इनॉग्रेशन करना चाहिए था। आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरा Sunday mega session Sankalp education YouTube channel पे देखते रहिए और ज्ञानबाजी Telegram चैनल को फॉलो करते रहिए। Thank you.